Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और chemistry गुरुजी अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है NEET 2023 के स्टूडेंट्स के लिए, जो chemistry, इसमें हम वीडियो में हम क्या करेंगे, chemistry के एनसीईआरटी के डायमंड टॉपिक्स करने वाले हैं। हर एक चैप्टर से एक सिलेक्टेड टॉपिक है जिससे सबसे ज़्यादा टाइम क्वेश्चन पूछा गया है। ये प्रीवियस टेन ईयर को डीपली एनालाइज करके बनाई गई वीडियो है। देखो आपको ये तो बता देगा कि इस हर कोई कि यार ये ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, बट कितना अच्छा हो अगर आपको ये पता चल जाए इस चैप्टर में से ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक से इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगेन मैं आपको बोलूँगा कि आपको बहुत अच्छे सब कुछ पढ़ना चाहिए और दो तीन सालों से आप लोग पढ़ भी रहे हो तो अच्छे से तैयारी आप लोगों ने कर रखी होगी। बस हाँ, तुम ये देख लेना कि इन चैप्टर्स में से ये ये टॉपिक तो आपको बहुत अच्छे से आता है ना, है ना। तो ये क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ का हर एक चैप्टर में से एक टॉपिक, और ये ऐसे है कि यार अगर एग्जामिनर बनाएगा तो इस चैप्टर में से सबसे पहले इस क्वेश्चन, इस टॉपिक को ही देखेगा। सर ऐसा क्यों? बेटा जी प्रीवियस टेन ईयर को एनालाइज करके बनाया गया है कि हाँ हर साल वो इस टॉपिक को इस चैप्टर में से जरूर देखते हैं। और बेटा जी नीट के स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल एक स्पेशल चैनल बनाया है केमिस्ट्री चैंपियंस नीट, जिसपे फ्यूचर में NEET 2024, NEET 2025 वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारा कंटेंट आएगा, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट आएगा। पढ़ाने की videos, notes, previous year question, सब कुछ बहुत अच्छे से डिटेल्ड लेक्चर आने वाले हैं, तो आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। और बेटा जी अब देखो आपने पूरा सिलेबस पढ़ लिया है तो अब आपने टेस्ट वेस्ट देने भी स्टार्ट कर दिए होंगे, बढ़िया वाले टेस्ट आप लोग दे रहे होंगे, बढ़िया वाले मॉक टेस्ट आप लोग लगा रहे होंगे और रैंक भी आप लोग ऑलरेडी प्रिडिक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा Unacademy all India mock test जो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है फॉर नीट यूजी 2023, ठीक है। अब ये टेस्ट कब होने वाला है? अप्रैल 16 को, टू जीरो अप्रैल 16 को होगा दोपहर दो बजे, बिल्कुल जैसे जो आपकी नीट की टाइमिंग है ना उस तरह से। और बढ़िया बात क्या है कि ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी है। अगर कोई ऑफलाइन जाके दे के आना चाहता है, अहमदाबाद, चंडीगढ़, दिल्ली, इंदौर, कोटा, लखनऊ, नोएडा, पटना, पुणे, सीकर, इन जगह पर टेस्ट दे के आ सकता है। अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट है। और बेटा जी यहाँ पर जो क्वेश्चंस बनाए गए हैं ना वो बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन बनाए गए हैं कि हाँ यार नीट में इसी तरह के क्वेश्चन बनने वाले हैं, श्योरली आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। और मैं तो चाहूँगा कि सभी बच्चों को ये टेस्ट देने चाहिए, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हो, Enroll कर सकते हो बाय यूजिंग कोड BPLIVE। क्या होगा, रियल एग्जाम लाइक एक्सपीरियंस आएगा आप लोगों को, आपकी all India all India rank आप लोग प्रेडिक्ट कर सकते हो। और बढ़िया है, अपने कंफर्ट जोन में घर बैठ के भी आप लोग टेस्ट दे सकते हो और चाहो तो ऑफलाइन सेंटर पे जाके भी टेस्ट दे सकते हो। और जो रियल नीट टाइमिंग होती है ना, दो बजे से शाम के पाँच बीस तक, इस तरह की टाइमिंग में ही आपका टेस्ट होने वाला है, ठीक है। तो सबने देना है और प्लीज़ ये जरूर बताना कमेंट सेक्शन में कि आपकी तैयारी कैसी है। तो चलिए हम बढ़ते हैं उन टॉपिक्स की तरफ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले सॉलिड स्टेट।
सॉलिड स्टेट में से 1.6, ये एनसीईआरटी का टॉपिक है, 1.6 क्लोज पैक स्ट्रक्चर, इससे लास्ट 10 ईयर के अंदर 7 बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। सॉल्यूशन चैप्टर में से 2.5 जो एनसीईआरटी का टॉपिक है, ideal and non ideal solution, इसके बाद जो भी इनका डिफरेंस, इससे रिलेटेड जितने भी हैं, इससे लास्ट 10 ईयर के अंदर 7 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं नर्न्स्ट इक्वेशन से, टॉपिक नंबर है 3.3। इसके बाद है केमिकल काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स 4.3 है, इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन, इससे 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट है सरफेस chemistry 5.4, एनसीईआरटी का टॉपिक नंबर है, यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ कोलॉइड से 8 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। बेटा सिर्फ एक एक टॉपिक है, और मैं ये नहीं कह रहा कि तुमने सिर्फ ये ये पढ़ना है, मैं ये बोल रहा हूँ कि जब इस चैप्टर को पढ़ने जाओ तो तुम ये देखो कि तुम्हें ये आता है कि नहीं, क्योंकि ये एग्जामिनर का सबसे फेवरेट टॉपिक है, इससे तो क्वेश्चन बनेंगे बनेंगे, आपने एक्स्ट्रा भी पढ़ना है और पढ़ भी रखा होगा, ठीक है। और बेटा जी अभी NEET 2023 वाले स्टूडेंट्स के लिए मैंने 15-20 वीडियो सोची हुई हैं बनाने की, पढ़ाई वाली वीडियो भी मैं बनाऊंगा, बट मैं आपको प्रॉमिस नहीं करूंगा, क्योंकि देखिए लास्ट 15 दिन में मैं ये नहीं कह सकता कि अगर तुम जीरो पे स्टैंड करते हो तो 180 मार्क्स आ जाएंगे। अगर कोई ऐसी बातें कह रहा है तो वो झूठ बोल रहा है, ठीक है ना। चलो आगे है मेटलर्जी, मेटलर्जी से 6.1, 6.4, ores of metal and thermodynamic principle, वो एलिंगम डायग्राम वाला जो है थोड़ा सा, उससे फोर क्वेश्चन, फोर टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस 10 ईयर में। पी ब्लॉक एलिमेंट जो है, पी ब्लॉक के दो पार्ट हैं, एक क्लास इलेवेंथ में भी है, क्लास ट्वेल्थ में भी है। अगर मैं क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले की बात करूं तो टॉपिक नंबर है 7.18, जिसमें हम ग्रुप 17 की जो फैमिली है, हैलोजन्स जो है, है ना, उनके ऑक्सो एसिड्स हो गए, उनके स्ट्रक्चर हो गए, उनकी प्रिपरेशन होगी, उनकी रिएक्शंस होगी, 5 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। D and F block element में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं कि M N O four, K two C R two O seven से रिलेटेड 8 टाइम्स। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड भाई साहब भयंकर चैप्टर है, अब तो बोर्ड्स वाले भी वैसे इज्जत देने लगे हैं, बट नीट वाले बहुत ज्यादा इज्जत देते हैं इस चैप्टर को। इसके एक टॉपिक है valence bond theory, crystal field theory, इससे 16 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप सोच के देखो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा ऑर्गेनिक आ जाता है, हैलोअल्केन्स एंड हैलोअरीन्स में केमिकल रिएक्शन जो भी है, ठीक है, टॉपिक नंबर है 10.7, और 10.7 इट मींस 10.7 में जो जो भी आपका आ रहा है, चाहे आपकी वो नेम रिएक्शन आ रही है, चाहे आपकी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है, एलिमिनेशन रिएक्शन है, ये सब 14 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं बेटा जिससे। नेक्स्ट चैप्टर है हमारे पास अल्कोहल फिनोल एंड इथर, इसमें टॉपिक नंबर है 11.4, अल्कोहल फिनोल की सारी मोस्टली नेम रिएक्शन होगी, इनकी प्रिपरेशन होगी, है ना, यूजेज केमिकल प्रॉपर्टीज होगी, 13 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। Aldehyde ketones and carboxylic acid में chemical reaction of aldehyde and ketones जो है, है ना, इसमें बहुत सारी नेम रिएक्शंस आ जाती हैं।
इससे 13 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। अमाइन चैप्टर में केमिकल रिएक्शंस ऑफ अमाइन, जिसमें बेसिक स्ट्रेंथ भी आ जाती है, इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी आ जाती है, 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। बायोमोलिक्यूल, वो तो वैसे भी आपने बायो में पढ़ ही लिया होगा, बट अगर मैं बायोमोलिक्यूल chemistry वाले की बात करूं तो कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन से 5 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। पॉलीमर 15.2 टाइप्स ऑफ पॉलीमराइजेशन से 11 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। Chemistry in everyday life 16.3, इसमें ड्रग्स क्या, कौन सी ड्रग क्या काम करती है, एक छोटा सा क्वेश्चन चलो मैं पूछ भी लेता हूँ, एनाल्जेसिक्स किस काम आते हैं, तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है होप, और एक दो एनाल्जेसिक्स के एग्जाम्पल दे देना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्लास इलेवेंथ, क्योंकि क्लास इलेवेंथ भी इक्वल इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, है ना। तो सबसे पहला चैप्टर है some basic concepts of chemistry, इसमें स्टोइकियोमेट्री से 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। स्टोइकियोमेट्री एक बड़ा सा रहता है, molecular formula, empirical formula, limiting reagent, ये वो है ना। उसके बाद structure of atom, structure of atom में क्वांटम नंबर या quantum mechanical model of atom जो है उससे 14 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट में पीरियोडिक टेबल के जो ट्रेंड्स रहते हैं, एटॉमिक रेडियाई के ट्रेंड, आयनाइजेशन एनर्जी के ट्रेंड, क्या कुछ रहता है, है ना, किसकी आयनाइजेशन एनर्जी क्या हिसाब किताब है, उससे 7 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। Chemical bonding and molecular structure में सबसे इंपॉर्टेंट जो है हाइब्रिडाइजेशन, टॉपिक नंबर 4.6, इससे 12 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं बेटा जी। Next chapter states of matter, ideal gas equation, topic number है 5.6, इससे 7 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। आगे बढ़ते हैं थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स में बहुत सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं वैसे तो, है ना, स्पॉन्टेनिटी हो गया, एंट्रोपी हो गया, फ्लोट हो गया, ये सब जो है इससे 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। इक्विलिब्रियम 7.13 टॉपिक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे तो कई सारे टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट बनते हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट ये बनता है, ठीक है ना। मतलब बेटा जी इस वीडियो में क्या है कि किसी भी चैप्टर का हाईएस्ट वेटेज वाला टॉपिक कौन सा है, सिर्फ एक एक, ठीक है। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। रेडॉक्स रिएक्शन में ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन नंबर में बहुत सारी बातें आ भी जाती हैं, बैलेंसिंग भी इसी में कवर हो जाता है। इसके अलावा types of redox reaction 10 times question पूछे गए। हाइड्रोजन में वाटर टॉपिक से 2 बार, हाइड्रोजन टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। एस ब्लॉक एलिमेंट्स में compounds of alkaline earth metal से 7 टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं, टॉपिक नंबर है 10.7। पी ब्लॉक एलिमेंट जो मैं बोल रहा था क्लास इलेवेंथ का भी टॉपिक है, compounds of carbon and silicon से 5 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट 10 ईयर के अंदर। ऑर्गेनिक chemistry, ऑर्गेनिक chemistry में बहुत सारे टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, और ये जरूरी भी है, करना भी चाहिए, ठीक है। बट इसके एक टॉपिक है 12.7, उसमें ऑर्गेनिक मैकेनिज्म्स जो भी रहते हैं, है ना, इंडक्टिव इफेक्ट, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, ये वो बहुत सारी जरूरी बातें हैं, इससे 14 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। हाइड्रोकार्बन में आपका एक टॉपिक रहता है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन 13.5, जो एनसीईआरटी का टॉपिक नंबर है, उससे 12 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। और लास्ट बात करता हूं इन्वायरमेंटल chemistry से, एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन से 7 टाइम्स क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो बेटा जी ये सारे के सारे एनसीईआरटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, हर एक चैप्टर का एक। बाकी अब मैं आपको ये भी बताऊंगा कि यार वो कौन से बीस पच्चीस तीस टॉपिक हैं, ये तो हर एक चैप्टर में सेलेक्ट करके बता दिए जिनसे सबसे ज्यादा, वैसे तो वो इसी में से बनेंगे। अब ये तो एनसीईआरटी बताई है, अब स्पेसिफिक होके कि हाँ यार सिर्फ ये टॉपिक तेरे को बहुत अच्छे से पढ़ना है भाई, बट अगेन मैं बोलूंगा पढ़ना सब कुछ है आपने और अच्छे से पढ़ भी रखोगे, इन टॉपिक्स को एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग करना है, इनकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है पूछे जाने की। हाँ, एग्जामिनर जब क्वेश्चन बनाने लगेगा तो हर बार इन टॉपिक्स को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है। और दो बातें जरूरी हैं बेटा जी, कल आपका टेस्ट है और फिर नेक्स्ट वीक भी टेस्ट है और उसके बाद तो चलो आपका फाइनल एग्जाम ही होगा, नहीं उससे पहले एक और टेस्ट आप लोग दे दोगे। तो आपको क्या करना है बेटा जी, टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करने हैं, है ना। थ्री टाइम्स तो आप दे सकते हो, ऑल इंडिया रैंक प्रिडिक्ट कर सकते हो और आपकी गिफ्ट भी है और फ्री ऑफ कॉस्ट है, सबसे बड़ी बात यह है। और लेवल ऑफ क्वेश्चन बहुत अच्छा है जिससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और नीट के लिए बहुत बढ़िया कंटेंट आने वाला है chemistry चैंपियंस पे, और फर्दर जो जितनी भी वीडियोज आएंगी नीट वाली, सिर्फ नीट से रिलेटेड, वो सारी उसी चैनल पे आएंगी। हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि इसे अपने फ्रेंड के पास जरूर शेयर कर देना, सो that कि उसका भी भला हो जाए। That's all in this video. बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care. जय हिंद।